Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग स्वर और व्यंजनों का उच्चारण स्थान देखेंगे। उच्चारण स्थान हमने लास्ट वीडियो में देखा है, उसका सूत्र देख लेते हैं। उच्चारण स्थान के लिए सूत्र देख लेते हैं। पहला है अकुह विसर्जनीय नाम, अकुह विसर विसर्जनीय नाम कंठा। ये हमारे वर्ड हैं और ये उच्चारण स्थान है। अकुह आ से छोटा आ, कु कु से यानी का वर्ग, का वर्ग, का वर्ग में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा पांच वर्ड होते हैं, का खा गा घा और अंगा। का वर्ग हो गया। और विसर्जनीय नाम यानी विसर्ग, विसर्ग ये किसमें आते हैं, इनका उच्चारण स्थान कंठ होता है। नेक्स्ट है ईचू यसा नाम तालु, ईचू यसा नाम तालु। ईचू ये है उच्चारण, ये है हमारे वर्ड और ये है उच्चारण स्थान। ई से छोटी ई और बड़ी ई, इसमें भी वैसे छोटा आ और बड़ा आ आएगा, छोटी ई बड़ी ई। चू, चू मतलब चा वर्ग, चू मतलब चा वर्ग, इसको हम लिख सकते हैं चा वर्ग। यसा नाम, यसा नाम चा वर्ग और सा नाम यानी सा, ये किसमें आते हैं, इनका उच्चारण स्थान तालु है, ईचू यसा नाम तालु। नेक्स्ट है ऋतुष्णा नाम, ऋतुष्णा नाम मूर्धा, यानी इनका उच्चारण स्थान क्या है, मूर्धा है। ये कौन कौन से हैं, री से छोटी री और बड़ी री। टू यानी टावर, टू मतलब टावर, टावर्ग हो गया। इनका उच्चारण स्थान क्या है, साथ में सा है, इसका उच्चारण स्थान क्या है, मूर्धा है। नेक्स्ट है लितु लशा नाम, लितु लशा नाम दंता, यानी इस, इसका उच्चारण स्थान क्या है, दंत है। सूत्र इसका है आपका और इसका डिटेल देख लीजिए। री, लिरी और तू यानी तावर, तू मतलब तावर। लशा नाम यानी सा, इसका उच्चारण स्थान क्या है, तालु है। नेक्स्ट है उपु पद्मनिया नाम, उपु पद्मन्या नाम, पद्मन्या नाम ओष्ठा, उपु पद्मन्या नाम ओष्ठो। छोटा ऊ, बड़ा ऊ, पू यानी पा वर्ग, पू मतलब पा वर्ग, पा वर्ग में कितने वर्ड आएंगे? पांच वर्ड आएंगे। इनका उच्चारण स्थान क्या है? ओष्ठ यानी ओठ है। नेक्स्ट है इया मंगड़ा नाम, इया मंगड़म, इया मंगड़ा ना नाम, इया मंगड़ा ना नाम नासिकाश्चा, नासिका चा यानी इया म, इया म ड़ा अड़ा, अड़ा और ना, इनका उच्चारण स्थान क्या है? इनका उच्चारण स्थान नासिक है। यहाँ हो गया का वर्ग का घ अंगा, चा वर्ग चा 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 इया, टा वर्ग टा ठा डा ढा अड़ा, ता वर्ग ता था दा धा ना, पा वर्ग पा फा बा भा मा। ये हमारे पांचों वर्ग हो गए। नेक्स्ट है ए दैतो कंठ तालु, ए दैतो कंठ तालु यानी ए, ए और आए, ए और आए का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ प्लस तालु, कंठ तालु। नेक्स्ट है ओदवतो कंठोष्ठम, ओदवतो कंठो कंठोष्ठम यानी ओ दै, ओ और आओ, ओ और आओ का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ और ओष्ठ, दोनों कंठोष्ठ। वकारस्य दंतोष्ठम, वकारस्य दंतोष्ठम, वकारस्य का मतलब वाह है, वकारस्य का मतलब वाह है। इसका उच्चारण क्या है? दंत ओष्ठ, दंत ओष्ठ। एक बार रिवीजन कर लेते हैं। अकुह विसर्जनिया नाम कंठा यानी छोटा आ और बड़ा आ, का वर्ग और हा, का वर्ग और हा, इसका उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है। इसका उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है। नेक्स्ट है ईचू यसा नाम तालु यानी छोटी ई, चा वर्ग, ईचू यशा नाम तालु, इसका उच्चारण स्थान क्या है? तालु है। यहाँ पे या छूट गया, या ईचू यशा नाम तालु, छोटी ई बड़ी ई, चू यानी चा वर्ग, या और सा, इन सब का उच्चारण स्थान क्या है? तालु है। ऋटु रसा नाम मूर्धा यानी री, टा वर्ग, री, टा वर्ग और क्या बचा?
रा, यहाँ से है रा, रा, इसका उच्चारण स्थान क्या है? मूर्धा है। लितु लशा नाम दंता, छोटी लिरी, बड़ी लिरी, ता वर्ग, इनका उच्चारण स्थान और ये सा, इसका उच्चारण स्थान क्या है? दंत यानी दांत है। उपु पद्मनिया नाम ओष्ठो, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, पा वर्ग, इनका उच्चारण स्थान क्या है? ओष्ठ है। इया मरना नाम नासिकाश्चा, इया म ड़ा ड़ा न, इनका उच्चारण स्थान क्या है? नासिक है। ए दैतो कंठ तालु, ए और आय का उच्चारण स्थान कंठ और तालु है। ओदौतो कंठोष्ठम, ओ और आओ का उच्चारण स्थान कंठोष्ठ दोनों है। वकारस दंतोष्ठ, इसका उच्चारण स्थान दंतोष्ठम यानी दंत और ओष्ठ है। ये हमारे सूत्र हो गए उच्चारण स्थान के। आगे देखते हैं इसका वर्गीकरण हम कैसे करेंगे। व्यंजन का वर्गीकरण हमने देखा था, व्यंजन तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, नेक्स्ट था ऊष्म व्यंजन, और चौथा प्रकार संयुक्त व्यंजन को भी हम ले लेते हैं। लेकिन अगर व्यंजन के प्रकार पूछता है तो हम तीन बताएंगे। कौन कौन से? स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत पच्चीस वर्ण आते थे, उस अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत चार वर्ण आते थे, या रा ला वा, और ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत चार वर्ण आते थे, शा सा सा और हा। और आगे देखते हैं व्यंजन में हम एक चार्ट तैयार करते हैं, चार्ट के माध्यम से और आसानी से समझते हैं। पहले तो हम देख लेते हैं घोषत्व के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं। घोषत्व के आधार पर व्यंजन का वर्गीकरण, और घोषत्व के आधार पर दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आघोष, एक होता है आघोष और दूसरा होता है साघोष। आघोष किसको कहते हैं? जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो, आ मतलब निगेटिव, आ लगने पर निगेटिव अर्थ मिलता है हमें, यानी ना हो, कंपन ना हो, उसको आघोष बोलते हैं। और जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन हो उसको हम क्या बोलते हैं? साघोष बोलते हैं। भी आगे देखते हैं कौन कौन आते हैं इसके अंतर्गत। और सेकंड है प्राणत्व के आधार पर। प्राणत्व के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं? प्राणत्व के आधार पर भी दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है अल्प प्राण, अल्प प्राण, सेकंड होता है महाप्राण। अल्प प्राण किसे कहते हैं, महाप्राण किसे कहते हैं? जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से कम हवा निकले, जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से कम हवा निकले उसको अल्प प्राण कहते हैं, और जिसके उच्चारण में मुख से अधिक हवा निकलेगी उसको महाप्राण कहते हैं। अब हमने लास्ट वीडियो में हमने कुछ प्रकार देखे थे, कुछ इसमें देख रहे हैं, सबको आघोष साघोष देखेंगे इसमें हम, और अल्प प्राण और महाप्राण देखेंगे, और उच्चारण स्थान हमने देख लिया था। सबका चार्ट एक में बनाते हैं।
ये हो गया हमारा वर्ग, ये हो गया उच्चारण स्थान, उच्चारण स्थान, और ये जो उच्चारण स्थान हो गया। सघोष हमने देखा, सघोष सभी स्वर सघोष होते हैं। सभी स्वर कैसे होते हैं? सघोष होते हैं। सभी स्वर सघोष होते हैं, इसको हम ध्यान रखेंगे। उच्चारण स्थान हो गया। नेक्स्ट अघोष, अघोष और अल्पप्राण, अघोष और अल्पप्राण, इसका मतलब क्या अभी बता रहे हैं। नेक्स्ट है अघोष और अल्पप्राण, अघोष और महाप्राण, अघोष महाप्राण। फिर आगे है सघोष, सघोष अल्पप्राण, सघोष अल्पप्राण, सघोष महाप्राण, सघोष महाप्राण। नेक्स्ट है सघोष अल्पप्राण, सघोष अल्पप्राण, सघोष अल्पप्राण। और ये जो लास्ट वाला है इसको हम नासिक भी बोलते हैं, अभी उच्चारण स्थान में देखा हमने। वर्ग, सबसे पहले हमने कौन सा वर्ग पढ़ा था? सर्वप्रथम हमने कौन सा वर्ग पढ़ा था? का वर्ग पढ़ा था। सर्वप्रथम हमने कौन सा वर्ग पढ़ा था? का वर्ग पढ़ा था। का वर्ग के बाद, का वर्ग के बाद हमने कौन सा वर्ग पढ़ा? चा वर्ग। चा वर्ग के बाद टा वर्ग, टा वर्ग के बाद ता वर्ग, फिर लास्ट में पा वर्ग। उच्चारण स्थान, का का उच्चारण स्थान में पढ़ा है कंठ, का वर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है? कंठ होता है। ये वर्ग की बात की जा रही है। का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग कंठ होता है। और चा वर्ग का उच्चारण स्थान अभी हमने देखा तालु होता है, तालु होता है। टा वर्ग का उच्चारण स्थान ऋतुरसा नाम मूर्धा होता है, मूर्धा होता है। टा वर्ग का, ता वर्ग का उच्चारण स्थान ता वर्ग लितुलसा नाम दंता यानी दांत होता है। उपु पद्मनिया नाम ओष्ठो यानी पा वर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है? ओठ होता है। अब अघोष साघोष, हमने का वर्ग में कितने वर्ण देखे हैं? पांच वर्ण, का, खा, का, खा, गा, घा और अंगा। तो यानी कहने का तात्पर्य है पहला वर्ण, पहला जो किसी भी वर्ग का पहला वर्ण जो होता है वो अघोष होता है और अल्प प्राण होता है। दूसरा जो होता है अघोष होता है और महाप्राण होता है। तीसरा सघोष होता है, अल्प प्राण होता है। चौथा सघोष होता है, महाप्राण होता है। पांचवा वर्ण सघोष होता है, अल्प प्राण होता है, इसको नासिक भी बोला जाता है। यानी कहने का तात्पर्य है पहला और दूसरा लगातार अघोष रहेगा, पहला और दूसरा, पहला वर्ड और दूसरा वर्ड लगातार अघोष रहेंगे, बाकी तीनों वर्ड सघोष रहेंगे। सघोष को हम घोष भी बोलते हैं।
और अल्प प्राण महाप्राण का क्रम चलता है, पहला अल्प प्राण, दूसरा महाप्राण, तीसरा अल्प प्राण, चौथा महाप्राण, पांचवा अल्प प्राण। यानी अल्प प्राण, महाप्राण, अल्प प्राण, महाप्राण, अल्प प्राण। अघोष में पहला दूसरा अघोष, बाकी तीन सघोष होते हैं। पहला दूसरा अघोष, तीसरा चौथा पांचवा सघोष होते हैं। ऐसे चा वर्ग में चा, छा, जा, झा और इया। टा वर्ग में टा, ठा, डा, ढा, अड़ा। ता वर्ग में ता, था, दा, धा, ना। पा वर्ग में पा, फा, बा, भा और मा। यानी सभी वर्णों, सभी वर्गों का पहला वर्ण अघोष और अल्पप्राण होता है, दूसरा वर्ण अघोष महाप्राण होता है, तीसरा वर्ण सघोष अल्पप्राण होता है, चौथा वर्ण अघोष सघोष महाप्राण होता है, पांचवा वर्ण सघोष अल्पप्राण होता है। इसको हम क्रम से याद रखेंगे। पहला और दूसरा वर्ण अघोष होता है, तीसरा चौथा पांचवा वर्ण सघोष होता है। पहला अल्पप्राण, दूसरा महाप्राण, तीसरा अल्पप्राण, चौथा महाप्राण, पांचवा अल्पप्राण। अब हमने पढ़ा था और साथ में अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन में पढ़ा था, अंतस्थ व्यंजन में पढ़ा था या, रा, ला और वा, ये सभी क्या हैं? या उच्चारण स्थान हमने देख लिया है। अब अघोष और सघोष में देख लेते हैं। या, रा, ला, वा, ये चारों वर्ण कैसे वर्ण हैं? सघोष हैं। सब चारों वर्ण कैसे हैं? सघोष हैं और अल्प प्राण हैं। अंतस्थ व्यंजन का हो गया। नेक्स्ट हम लोगों ने देखा था ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन में कितने थे? ऊष्म व्यंजन में चार थे, सा, सा, सा और हा। सा, सा, सा और हा। सा, इस सा को कौन सा सा बोलते हैं? इस सा को कौन सा सा बोलते हैं? हम इसके उच्चारण स्थान पे इसका नाम नाम रखते हैं। इसको तलब्बी सा बोलते हैं, इसको तलब्बी सा बोलते हैं, इसको मूर्धन्नी सा बोलते हैं। तलब्बी सा, मूर्धन्नी सा, तलब्बी सा और मूर्धन्नी सा। छोटे सा का उच्चारण स्थान, इसको हम छोटा सा भी बोलते हैं। छोटे सा का उच्चारण स्थान से हम इसका भी नामकरण करेंगे। पीछे एक बार देख लीजिए। इस सा का उच्चारण स्थान है तालु, इसलिए इसको हम बोलते हैं तलब्बी सा। इस उच्चारण इस सा का उच्चारण स्थान है मूर्धा, इसलिए इसको बोलेंगे मूर्धन्नी सा। और इस सा का उच्चारण स्थान है दंत, इसलिए इसको बोलेंगे दंती सा। तालु, मूर्धा, दंत, उसी क्रम में इसको भी सा सा सा। जिस तरह से उच्चारण स्थान में क्रम से है, तालु मूर्धा, तालु के बाद मूर्धा आता है, मूर्धा के बाद दंत आता है, वैसे ही इसका भी क्रम है। ये सा आपका तलब्बी सा, मूर्धन्नी सा और दंती सा।
इनमें कौन सघोष हैं और कौन अघोष हैं? कौन सघोष हैं और कौन अघोष हैं, उच्चारण स्थान हम देख चुके हैं। सा सा सा, इन तीनों सा के, तीनों सा के तलब्बी सा, मूर्धन्य सा और दंती सा, ये तीनों कैसे हैं? अघोष हैं, अघोष हैं और महाप्राण हैं, अघोष हैं और महाप्राण हैं। जबकि हा, एक अकेला हा, ये सघोष है, सघोष है और महाप्राण है। ये सघोष अल्प प्राण है, अंतस्थ व्यंजन सघोष अल्प प्राण है, तो सघोष के बाद क्या आता है? अघोष आता है, इसलिए सा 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 तीनों सा कैसे हैं? अघोष हैं। और अल्प प्राण के बाद क्या आता है? महाप्राण आता है। किंतु हा जो है ये अघोष ना होकर के सघोष है और महाप्राण है। अब हम कुछ वर्डों के कुछ इम्पॉर्टेंट नाम हैं उनको हम लर्न कर लेते हैं। लास्ट वीडियो में हमने इसको देखा था जिनके नीचे बिंदी लगी होती है। इसमें इसको हम क्या बोलते हैं? इन दोनों को हम बोलते हैं द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन। द्विगुण व्यंजन भी बोलते हैं, द्विगुण व्यंजन भी और उत्क्षिप्त व्यंजन भी बोलते हैं, उत्क्षिप्त व्यंजन भी बोलते हैं। उच्चारण स्थान जैसे ये कि, किस वर्ग में आता है? टा वर्ग में आता है। टा वर्ग में कितने वर्ण थे? टा, ठा, डा, ढा और ढा और अड़ा। इनके उच्चारण स्थान क्या थे? टा वर्ग के उच्चारण स्थान मूर्धा हैं, इसलिए इसके भी उच्चारण स्थान क्या होंगे? मूर्धा होंगे। टा वर्ग में हम देखेंगे ये किसमें आता है? पहला क्या था? अघोष होता है, अघोष होता है, सघोष होता है। ये सघोष में था, इसलिए हमारा ये भी कैसा होगा? सघोष होगा। इसका उच्चारण स्थान क्या होगा? मूर्धा होगा, मूर्धा होगा और सघोष होगा। और क्या होगा? अल्प प्राण महाप्राण में कौन सा है ये देखेंगे, अल्प प्राण, महाप्राण, अल्प प्राण, इसलिए ये भी कैसा होगा? अल्प प्राण होगा। इसको देखेंगे, इसके प्लेस पर ही ये है। इसको देखेंगे तो ये उच्चारण स्थान टा वर्ग का ही ये भी है, तो ये मूर्धा में जाएगा, उच्चारण स्थान इसका मूर्धा ही होगा। अघोष, अघोष, बाकी तीनों सघोष होते हैं, इसलिए क्या होगा? सघोष हो जाएगा। अल्प प्राण, महाप्राण, अल्प प्राण, महाप्राण, इसलिए कैसा होगा? महाप्राण होगा। आगत ध्वनियाँ हम देख लेते हैं। आगत ध्वनियाँ अक्सर पूछी जाती है कि कौन से आगत ध्वनियाँ हैं निम्न में। आगत ध्वनियाँ में हमारा का है, खा है, गा है, जा है और फा है, ये आगत ध्वनियाँ हैं। जिन स्वरों के अंत में छोटा आ आता है उनको आकारांत बोलते हैं, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। जिन शब्दों के अंत में छोटा आ आता है उसे क्या बोलते हैं? आकारांत बोलते हैं।
Varnmala में वर्णों की संख्या को लेकर मतभेद है। हर किशोरीलाल वाजपेयी के अनुसार तिरालीस वर्ण हैं, कामता प्रसाद गुरु के अनुसार छियालीस हैं, उदय नारायण तिवारी के अनुसार इक्यावन हैं, धीरेन्द्र वर्मा के अनुसार तिरपन हैं। हम बावन को मान्यता देंगे, बाकी अगर नाम दे के पूछेगा तो हम उसके हिसाब से इसको लगाएंगे। कुछ इम्पोर्टेंस नाम है उनको देख लेंगे, कुछ वर्णों के इम्पोर्टेंस नाम है हम उनको देख लेंगे जो एग्जाम के पॉइंट से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। या और वा, या और वा, इसको बोलते हैं अर्धस्वर, इसको बोलते हैं अर्धस्वर। और चा, चा को क्या बोलते हैं? चा वर्ग को स्पर्श संघर्षी व्यंजन भी बोलते हैं। चा वर्ग को स्पर्श संघर्षी व्यंजन भी बोला जाता है। चा वर्ग, चा वर्ग को स्पर्श संघर्षी व्यंजन बोलते हैं। ड्रा को लुंठित और परकंपित भी बोलते हैं, लुंठित और परकंपित भी बोलते हैं। ला को पार्श्विक बोलते हैं। एग्जाम के पॉइंट से ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चा वर्ग को स्पर्श संघर्षी बोलते हैं। हा को काकल्प, काकल्प या स्वरतंत्र ये बोलते हैं, काकल्प या स्वरतंत्र ये बोलते हैं। रा और ला ये एग्जाम के पॉइंट से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लुंठित और पार्श्विक। या और वा को अर्धस्वर बोलते हैं, हा को काकल्प बोलते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है काकल्प। एग्जाम के पॉइंट से बहुत ही इंपॉर्टेंट था। Thanks.